दोस्तों, कभी कभार लोगों से ऐसी गलती हो जाती है जिसका एहसास और इसका पश्चाताप जब तक लोगों को होता है तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। आज जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, इसमें भी कुछ ऐसा ही होता है। एक व्यक्ति जिसने चाहे जानबूझकर गलती की हो या फिर वो गलती अनजाने में हुई हो, लेकिन जब तक उसे इस बात का एहसास, इसका पश्चाताप होता है, तब तक परिवार के चार सदस्यों की जान जा चुकी थी। आखिरकार किस तरीके से ये घटना घटित होती है और किस प्रकार से इस घटना को अंजाम दिया जाता है, इसके पीछे की पूरी सच्चाई जानने के लिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नमस्कार, मेरा नाम है संजय और आज जो मैं आपको सच्ची घटना सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है राजस्थान प्रदेश की। राजस्थान प्रदेश का एक जिला है नागौर और इसी का एक थाना सेक्टर लगता है पर्वतसर। पर्वतसर थाना सेक्टर के अधीन एक गांव आता है जिसका नाम दिलढानी है। इसी गांव का रहने वाला एक व्यक्ति जिसकी उम्र है सत्तावन साल के आसपास और उस व्यक्ति का नाम है मानाराम गुज्जर। मानाराम गुज्जर की एक पत्नी है जिसका नाम केसरी है और केसरी की उम्र बावन साल के आसपास है। परिवार में इसके अलावा उसकी तीन बेटियां और तीन बेटे हैं। मानाराम गुर्जर दिन दिहाड़ी का काम किया करता था, चाहे उसे खेत में काम करने को मिले या फिर कहीं और। वो पत्थर तोड़ने का खान में काम किया करता था या फिर उसे पहाड़ी में भी अगर पत्थर तोड़ने को मिले तो वो भी काम वो किया करता था। यानी अपने परिवार का पालन पोषण करने के लिए उसे कुछ भी काम मिलता वो काम वो किया करता था। धीरे धीरे करके समय निकलता है। बात कर रहा हूँ आज से करीब दस साल पहले की। दस साल पहले यानी दो हज़ार तेरह के आसपास जो माना गुजर है वो अपनी दिन दिहाड़ी के काम पर जाता है और उसे काम मिलता है पहाड़ी पर पत्थर तोड़ने का। जब वो पहाड़ी पर चढ़ता है और पत्थर तोड़ने का काम जब कर रहा था तो अचानक से उसका पैर फिसलता है और वो वहाँ से गिर जाता है। गिरने के बाद वो वहीं पर बेहोश हो जाता है और जब उसकी आँख खुलती है तो वो पाता है कि वो हॉस्पिटल में है। हॉस्पिटल में उसे भर्ती करवाया गया है और जैसे ही उसे होश आता है तो वो अपने परिवार वालों को आसपास पाता है। इसके बाद जैसे ही मानाराम गुर्जर होश में आता है तो उसके परिवार वाले जाकर उससे मिलते हैं और साथ ही जब डॉक्टर से बात की जाती है तो डॉक्टर बताता है कि जो मानाराम गुर्जर है ऊंची पहाड़ी से गिरने के चलते उसके दिमाग पर काफ़ी ज़ोर से चोट आई है और इसी के चलते वो अपना मानसिक संतुलन खो बैठा है। अगर आप इसे घर पर लेकर जाते हैं तो इसका अच्छे से ख्याल रखना होगा। साथ ही ये अगर गुस्सा भी करता है तो आपको उसे सहन करना होगा। आपको इसके सामने हमेशा नरमाई से फेस आना है, नहीं कि आप भी इसके सामने गुस्सा करें। अगर आप भी इसके सामने गुस्सा करेंगे तो पता नहीं कब ये क्या कदम उठा ले, कुछ नहीं कह सकते। लेकिन हो सकता है इन दवाइयों के चलते इसके दिमाग पर कुछ अच्छा असर पड़े और इसकी ये बीमारी ख़त्म भी हो जाए। उसके परिवार वाले उसे हॉस्पिटल से लेकर घर पहुंच जाते हैं। अब धीरे धीरे करके समय निकलता है, लेकिन जो मानाराम गुर्जर था उसके दिमाग में इतनी गहरी चोट लगी थी, इतनी ज़ोरों से चोट लगी थी कि वो अपना मानसिक संतुलन खो बैठा था। उसका जो स्वभाव था वो बिल्कुल चिड़चिड़ा स्वभाव हो चुका था। वो जिस किसी भी व्यक्ति से बातचीत करता तो थोड़ी ही बात में झगड़ा कर बैठता और झगड़े ही झगड़े में वो या तो उसे मारने की धमकी देता या फिर कुछ और बोल देता।
अब गांव वाले उसकी बात से धीरे धीरे डरने लगे थे। लोग उससे बोलना चालना बिल्कुल बंद कर चुके थे। अब धीरे धीरे करके समय निकलता है। अब जब समय निकलता है तो समय के चलते जो मनाराम गुर्जर था वो अपनी तीनों बेटियों की शादी कर देता है, जिसमें से बड़ी बेटी का नाम होता है मीरा और उससे छोटी बेटी का नाम होता है देवी, और साथ ही जो तीसरे नंबर की बेटी होती है उसका नाम रेखा होता है। रेखा की उम्र इतनी नहीं होती है, इसलिए वो उसे ससुराल नहीं भेजता है। जो दो बेटियां उसकी होती हैं मीरा और देवी, वो उसे ससुराल भेज देता है। वो आते जाते हो जाती है, जिसमें से मीरा के छः से सात साल का बेटा भी हो जाता है। और इसके बाद समय आता है तीन अप्रैल 2023 का। तीन अप्रैल 2023 का समय था। जो छोटी वाली जो बेटी होती है जिसका नाम रेखा होता है, उसका गोना किया जा रहा था। यानी शादी के बाद जब भी उसका पति उसे लेने आता है तो राजस्थान में उस लड़की का गोना किया जाता है, उसके बाद ही उसे ससुराल भेजा जाता है। शादी पहले ही हो चुकी थी, लेकिन जब पति लेने वा, आने वाला था तो उसका गोना किया जा रहा था, उसकी तैयारी चल रही थी। घर में खुशी का माहौल था। उसकी और भी बेटियां आई हुई थी, यानी उसकी जो दो बड़ी बेटियां थी वो भी घर पर आई हुई थी। अब जो उसकी बड़ी बेटी होती है जिसका नाम मीरा होता है, मीरा अपनी छोटी बहन जिसका नाम रेखा होता है उसके हाथ पर मेहंदी लगा रही थी और साथ ही वो उसे समझा रही थी कि तुझे ससुराल जाने के बाद कैसे रहना है, कैसे नहीं रहना है, बड़ों से कैसे बात करनी है, अपने छोटों से कैसे बात करनी है, अपने पति का किस तरीके से आदर करना है, सब कुछ उसे समझा रही थी। यानी ससुराल जाने के बाद किसी प्रकार की कोई शिकायत ना आए, इसके चलते वो सब कुछ उसे ससुराल का जो प्रक्रिया होती है, जो भी नियम कानून होते हैं, जो उसने देखे हैं, वो सब कुछ उसे बता रही थी। दोनों बहनें एक दूसरे से बात कर रही थी, तभी उन्हें अचानक से चीखने और चिल्लाने की आवाज़ आती है। चीखने और चिल्लाने की आवाज़ किसी और जगह से नहीं बल्कि उसी उन्हीं के पापा के रूम से उन्हें आवाज़ आती है। वो चिल्ला रहा था कि मैं कब से तुम्हें आवाज़ लगा रहा हूँ, तुम दोनों अपनी ही बातों में मस्त हो रही हो, मैं कब से पानी मांग रहा हूँ, या तो मुझे पानी पिला दो, अगर मैं वहाँ आ गया तो दोनों को जान से मार दूंगा। तभी जो वो दोनों बहनें होती हैं वो आपस में बात करती हैं कि पापा की तो पता नहीं अब आदत सी हो गई है, जिसे देखो उसे मारने की बात करते हैं, इनका तो पता नहीं स्वभाव ही कैसा हो चुका है। अब जैसे ही ये बात उसकी माँ सुनती है जो कि किचन में काम कर रही थी, वो दौड़ती हुई किचन से पानी लेकर आती है और अपने पति को लाकर जब पानी का गिलास थमाती है तो वो पानी पीने से मना कर देता है। वो बोलता है कि मुझे पानी पीना है तो केवल रेखा के हाथ से पीना है, जिसका गोना होने वाला था। रेखा अपने पिताजी के पास जाती है और बोलती है कि पिताजी मेरे हाथ पर तो मेहंदी लगी हुई है, मैं आपको कैसे पानी पिला सकती हूँ, अगर आपको पानी पिलाऊंगी तो मेरे हाथ की जो मेहंदी है वो ख़राब हो जाएगी।
जो मानाराम गुजर है वो अपनी छोटी बेटी रेखा से बेहद प्यार किया करता था, इसीलिए वो उसके हाथ से पानी पीने की ज़िद कर रहा था। लेकिन जब उसके हाथ में मेहंदी लगी हुई थी तो उसकी बात मान लेता है और अपनी पत्नी के हाथ से पानी पी के खाना खा के सो जाता है। अब वो गहरी नींद में सो जाता है। तभी वो दोनों बहनें वापस अपनी बातों में लग जाती हैं और अपने अपने हाथों पर मेहंदी लगाना शुरू कर देती हैं। धीरे धीरे करके समय निकलता है। जब रात के दो बज जाते हैं तो उसकी माँ भी सो जाती है, दोनों बहनें भी सो जाती हैं। लेकिन जैसे ही दो बजती है, दो से ढाई बजे के आसपास उन्हीं के घर से चीखने और चिल्लाने की आवाज़ आने लगती है। चीखने और चिल्लाने की आवाज़ इतनी ज़ोर से आती है कि आस पड़ोस में रहने वाले व्यक्ति, आस पड़ोस में जो भी घर थे, उनके घर तक ये चीख पुकार सुनाई देती है। सभी अपने अपने घर से निकलते हैं और जैसे ही मानाराम गुजर के घर की तरफ जाते हैं तो वो देखते हैं कि जो मानाराम गुजर हैं वो अपने घर से बाहर आ रहा है, साथ ही वो हकपकाया हुआ है, हड़बड़ी में है और उसके शरीर पर खून लगा हुआ है और उसके हाथ में जो कुल्हाड़ी है उस कुल्हाड़ी पर भी खून लगा हुआ है। आस पड़ोस के लोग उसे देखते ही पहचान जाते हैं कि मामला अंदर कुछ और ही है, यानी कुछ ना कुछ ऐसी घटना घटित हुई है जिसमें किसी न किसी की जान चली गई है। जब आस पड़ोस के लोग अंदर जाते हैं और मानाराम गुजर जैसे ही बाहर निकलता है तो बाहर पड़े पत्थर से टकरा कर गिर जाता है और उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूटकर दूर चली जाती है। पास ही में खड़ा व्यक्ति उस कुल्हाड़ी को उठाकर कहीं दूर फेंक देता है। तभी मानाराम गुजर वहां से भागकर दूर चला जाता है। लेकिन जब गांव के या फिर आस पड़ोस के लोग उसके घर के अंदर जाते हैं तो लोगों की आंखें फटी की फटी रह जाती हैं। हर किसी व्यक्ति के पैरों तले से ज़मीन खिसक जाती है। हर कोई व्यक्ति हैरान और परेशान हो जाता है। दरअसल जब व्यक्ति अंदर जाते हैं और देखते हैं कि अंदर चार लाशें पड़ी हुई हैं, जिसमें से एक लाश उसकी जो पत्नी है केसरी उसकी है और दूसरी लाश उसकी जो बेटी है बड़ी वाली जिसका नाम मीरा होता है उसकी, और तीसरी लाश उसी के मीरा के सात साल के बेटे की है जिसका नाम प्रिंस होता है। और जो चौथी लाश होती है वो चौथी लाश और किसी की नहीं बल्कि उसी लड़की की होती है जिसका दूसरे दिन गोना होने वाला था, यानी रेखा की। दूसरे दिन सुबह उसका पति उसे लेने आने वाला था, लेकिन रात के करीब दो अढ़ाई बजे उसकी हत्या कर दी जाती है। गांव वाले उसी समय मौके पर पुलिस को कॉल करते हैं। परबतसर जो थाना सेक्टर है वहां से पुलिस पहुंचती है। पुलिस जब जाकर उन लोगों को चेक करती है, उन डेड बॉडी को जब चेक करती है तो पता चलता है कि उसकी जो पत्नी है उसे थोड़ा बहुत होश है और साथ ही जो उसका दोहिता है यानी प्रिंस उसे भी कुछ होश है, यानी वो पूरे तरीके से उसकी मौत नहीं हुई है। उन दोनों को अजमेर रेफ़र किया जाता है और जब अजमेर रेफ़र किया जाता है तो कुछ ही घंटों बाद पता चलता है कि उन दोनों की भी जान जा चुकी है।
अब चारों को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है और जब पुलिस अपने हिसाब से छानबीन करती है और लोगों से जब पूछताछ करती है तो पता चलता है कि जो मानाराम गुर्जर है उसकी मानसिक स्थिति अच्छी नहीं थी। वो चिड़चिड़ा था, हर किसी बात पर मारने पर उतर जाता था। तभी पुलिस को इस बात से और डर लगता है और पुलिस सोचने लगती है कि कहीं ना कहीं और किसी और की वो हत्या कर दे, इससे पहले जल्द से जल्द उसे ढूंढ कर उसे गिरफ्तार किया जाए। पुलिस बड़ी मशक्क़त करती है और बड़ी मशक्क़त के बाद 4 अप्रैल 2023 को उसे किसी दूसरे गांव से पुलिस दिन के करीब 11 से 12 बजे के आसपास गिरफ्तार कर लेती है। गिरफ्तार करने के बाद उसे पुलिस स्टेशन ले जाया जाता है और जब उससे पूछताछ की जाती है तो वो भी हैरान और परेशान हो जाता है। उसे यकीन ही नहीं था कि उसके हाथ तो चार लोगों की जान जा चुकी है और वो भी किसी और की नहीं बल्कि उसी के परिवार के खासम खास चार सदस्यों की, यानी उसकी पत्नी, उसकी बेटी, उसके दोहिते और उसकी तीसरी वाली बेटी की। उसे इस बात का यकीन ही नहीं हो पा रहा था कि उस इस घटना को अंजाम किसी और ने नहीं बल्कि उसने खुद ने इस घटना को अंजाम दिया है। हमेशा ऐसा ही होता है, जब कोई व्यक्ति मानसिक स्थिति से पीड़ित होता है तो वो कुछ ऐसी घटना को अंजाम देता है जिसका एहसास जब जब तक उसे होता है तो बहुत देर हो चुकी होती है और उसे यकीन भी नहीं होता है। इसके बाद पुलिस उसे गिरफ्तार करके थाने में रखती है और साथ ही जब कोर्ट में पेश किया जाता है तो 6 अप्रैल 2023 को मानाराम गुर्जर को उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है। जब उसे उम्र कैद की सज़ा सुनाई जाती है, जेल उसे भेजा जाता है, तो मानाराम गुर्जर को फिर भी इस बात का एहसास नहीं था, फिर भी वो मानने पर राज़ी नहीं था कि उसी के हाथों से उसके परिवार के चार सदस्यों की जान चुकी है, जान जा चुकी है और वो अब इस दुनिया में नहीं है। दोस्तों, मानाराम गुर्जर जेल तो काट रहा है, लेकिन अब उसे इस बात का दुख है कि जो हत्या उसने की है उस बात का उसे पता तक नहीं है। यानी मानसिक स्थिति के चलते उसने जिस घटना को अंजाम दिया है उस घटना के बारे में उसको कुछ भी पता नहीं है। इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना, किसी की बदनामी करना नहीं है। अभी तो आपको सतर्क व सावधान करना है और साथ ही इस घटना के बारे में आपका क्या कहना है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इस तरह की सच्ची घटनाएं आप सुनना पसंद करते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं फिर एक और सच्ची घटना के साथ में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।